क्लास नाइन्थी वर्कशिट आगी बेटा वर्कशिट नमबर ट्वेंडी टू चौबिस अगस दो हजार बीस की वर्कशिट है इंगलेश में हम लोग कर चुके हैं मैथमाटिक्स की वर्कशिट ना व्यर दूइंग इट हैं ना हिंदी मेरिया त्रिभुज के कोणों का फिरयों क्या होता है 180 डिग्रे अब हम इसको प्रूव करना है कि 180 डिग्री होता है आप इस ठेओरम को अपनी कॉपि में नोट करेंगे विनुपल वर्ण टू वर्ड करेंगे कि यह कैसे लिखा गया है मैं आप拼ो समझा देती हूं यही जो लिखा गया है यह लिखा क्या हमें प्रूव करना है कि एक तरभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है 180 लिगरी होता है हमें एक तरभुज दी गई है मानलो यह ABC तरभुज है या PQR तरभुज है हम क्या करेंगे जो भी तरभुज आपको दी गई है उसके पैरलल एक लाइन यहां खाइचेंगे शादिय पी क्यू आर दी गई है इसके पैरलल हमें एक लाइन यहां खीच देंगे हमें प्रूव करना है 1 प्लस 2 प्लस 3 is equal to 180 डिगरी यह हमें प्रूव करना है फिलाल आप यह देखिए अंगल 4 एंगल 1 प्लस एंगल 4 प्लस एंगल 5 is equal to 180 डिगरी इसमें कोई डाउट है एक पॉइंट पर एक लाइन में एक लाइन पर सीधी लाइन पर एक पॉइंट पर तीन कोण है तीनो कोणों का सम कितना होगा तीनो कोणों का यह होता 180 डिगरी ये लाइन हमने इस लाइन के पैरलल कीची है तो एंगल 5 is equal to एंगल फिर से समझाती हूँ फिर से देखे बच्चे ये लाइन हमने ड्रॉक की है ये एंगल ये ट्रांसवर्स अगर है तो ये एंगल यहां पर एंगल 1 था यहां एंगल 2 था और यहां एंगल 3 था एंगल 5, 4 ले लिजे एंगल 4 is equal to एंगल 2 क्योंकि ये दोनों समानतर रेखाए है समानतर रेखाओं में ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर होता है ये वाला कौन इसके बराबर होता है और एंगल 3 is equal to एंगल 5 ये भी देखे ये 5 एंगल है क्योंकि अब इस बार हमने ये वाला वो लिया है मानलो ये काटती हुई रेखा है ये दोनों पैरलल लाइने हैं और ये काटती हुई रेखा है तो एंगल 5 is equal to एंगल 3 एंगल 4, दो की जगए आप 4 लेख सकते हैं नहीं, 4 की जगए आप 2 लेख सकते हैं और 5 की जगए आप 3 लिख सकते हैं ये बराबर हैं तो आपका पूरू हो गया एंगल 2 is equal to plus एंगल 2 एंगल 1, एंगल 2, एंगल 3 तीनों को जोड़ो तो तीनों का योग 180 डिग्री आता है चले देखते हैं ये देखें, ऐसे ही इनोंने ऐसे ही इनोंने प्रूव किया है ये रहा ये एंगल 4, एंगल 3 के बराबर एंगल 5, एंगल 2 के बराबर ये रहा एक आंतर गोणों का यूग एक आंतर कौन थे अब हम आते हैं एक और थियोरम की तरफ जो थियोरम कहती है ये प्रमे कहती है कि अगर एक बुझा को बढ़ा दिया जाए तो बाकी दोनों मैं पताती हूँ क्या कहती है अगली प्रमे कहती है किसी वित्रभुझ में अगर एक बुझा को बढ़ा दिया जाए तो जो यहां पर कौन बनता है वो इन दोनों कोणों के बराबर होता है यानि कि angle 3 is equal to angle 1 plus angle 2 एक जब माद 2 को जोड़ो तो बराबर है 3 आता है ये साबित करने के लिए देखे इस line पर A, B, C ले लिजे B point पर मानलो ये angle 4 है angle 4 plus angle 3 is equal to 180 degree ये आपको पता है ठीक है पिटा? क्योंकि एक ही point पर 2 कोण है तो 180 degree के है साथ ने आपको ये भी पता है एक जमा 2 जमा 4 जो कि तरभुज के तीनों कोण है तीनों का कोणों का योग कितना होता है 180 degree यानि कि ये और ये बराबर है 4 में से 4 कट जायता है यानि 3 बराबर है एक जमा 2 यही हमें साबित करना था हमने कर दिया इसको कहते हैं बहाई ये कोण प्रमे क्या कहते हैं बहाई ये कोण प्रमे ये वाला भी हमने प्रूव करती है आते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल कहता है आकरती इस वाली आकरती में आमें निकालना क्या है, पहले ये देख लेते हैं, हमें निकालना है बच्चे, X और Y, चलिए, X और Y निकालना है, आईए, दिखाई देरी तरबुच, चलिए शुरू करते हैं, जिस ट्राइंगल को मैं कहूं, आप उसी ट्राइंगल को देखिएगा, आप देखिए ट्राइंगल TQR, एंगल T90 डिगरी है, दिख रहा है बेटा, T जमा Q, जमा R कितना होना चाहिए, 180, क्योंकि एक तरबुच है, T90 है, दिया हुआ है, Q40 है, दिया हुआ है, तो R कितना आ गया है, यानिकि X, कितना आ गया, ये निकालना है, 90 और 40, 130, यहां जाके घड़ जाएगा, तो X आ जाएगा, 50, X आपका आ गया, 50, ये कोणा आपका, 50 आ गया, अब आप देखिए, सवाल पढ़ें, एक बार, QT, TQR, SPR, अगला कोण हमें जो निकालना है, वो है Y, Y निकालना है, देखिए बच्चे, Y को दो तरीके से हम निकाल सकते हैं, यहां पर हम exterior angle theorem लगाएं, क्यों हमने अभी अभी सिखा है, भाई ये कोण परी में, तो देखिए, इस वाली triangle में, triangle PSR, आपको दिखाई दे रही है, ये कोण आगे बढ़ाया गया है, है ना, ये exterior angle Y ये कोण बनता है, यानि कि ये किसका जोड़ोगा, इसका और इसका जोड़ोगा, तो angle Y is equal to 30 प्लस X, और X कितना आगया है, 50, तो Y कितना हो जाएगा, भीटा, 80, कितना हो जाएगा, 80 degree, clear है, चलिए, X और Y निकालना था, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, हमें निकालने हैं, खुद दो सवाल, पहला सवाल है ये, यहीं से शुरू करते हैं, निकालना क्या है बच्चे, P, R, Q, ये निकालना है, P, R, Q, ये कोण हो गया, 70, कारण इस बिंदू पर ये दो कोण होने हैं, दो नो कोण कितने के होते हैं, 180 के, तो एक कोण 110 का दिया हुआ, तो दूसरा कोण क्या हो गया, 70, यहाँ पर यहीं लगाएंगे, ये 135 था बच्चे, तो ये वाला कोण आ गया, आपका, 135, 185 में से 135 गटाएंगे, तो ये आ जाएगा, 45, ठीक है, ये बात समझ में आ गई, फिर से बताती हूँ, इस पॉइंट पर ये दो कोण है, एक 135 का है, और ये दोनों मिलाकर कितने होने चाहिए, 180, तो ये हो जाएगा, 45 का, यहाँ पर भी यहीं होगा, ये 110 है, तो ये हो जाएगा, 70 का, अब तिरभुज PQR, तिरभुज PQR में, PQR में एक कोण है, 45 का, दूसरा है, 70 का, तीसरा नहीं पता है, और 180 डिग्री है, तो 70 और 45 को जोड़ें, और 180 में से घटा देंगे, 115 यहाँ से जब घटेगा, तो X आ जाएगा, 65 डिग्री, कितना आ जाएगा बच्चे, 65 डिग्री, ये आपको निका निकालना था, इसको हमने X माना था, ये हमने निकाला कितना आ गया, 65 डिग्री आ गया, ये होपी समझ में आपको, तिरभुज के तीनों कोणों का योग लगा दिया हमने, चलिए आगे चलते, इस सवाल में हमें निकालना है, X और Y है, तो X और Y ही निकालना होगा शायद, क्योंकि और कुछ है नहीं यहां दिखने का, X और Y हमें नजर आ रहा है, चलिए बच्चों, X और Y निकालना है, हम लेते हैं ट्रैंगल QSR, आपको नजर आ रही होगी, QSR, ये ट्रैंगल में, ये वाला कौण X, 28 जमा X बराबर हैं 65 डिग्री, 28 जमा X बराबर हैं 65 डिग्री, कारण क्या है, बाहिये कौण परिमें, इस तरबुझ का ये कौण साइड बढ़ाया गया है, तो ये कौण इसका और इसका जोड़ होगा, तो X यहां पर आ जाएगा आपका 37 डिग्री, क्य साथ में इस सवाल में ये लाइन और ये लाइन पैरलल दी गई है, P, Q समाना अंतर है S, T के, सवाल पढ़ाएंगे तो आपको पता चलेगा, P, Q समाना अंतर है S, R के, S, T या S, R जो भी आप कहना चाहें, इसके समाना अंतर है, तो ये कौण, इस कौण के बराबर होगा, ए ये कौण, इस कौण के बराबर, तो ये हो जाएगा S, ये सैंतिस हो जाएगा, और ये कौण, इसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये कौण, इसके बराबर होगा, तो ये 28 नहीं होगा, रुकिए, ये सैंतिस हो गया, बिटा, ये कौण, सैंतिस और ये कौण, देखें ऐसे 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 तो यह दोनों कॉय गाई एक काऊन सैंतिस होगे अब सैंतिस में अगली जो कंडिशन हमारे पास आई उसको सौल्व करते हैं हमारे पास एक तरभूज बन गया उस तरभूज में एक कौन 37 है एक कौन 90 है 90 और 37 को जोड़ेंगे प्लस y is equal to 180 degree तो y यहाँ पर आ जाएगा 180 गटा इन दोनों को जोड़ेंगे 127 तो यह आ जाएगा आपका 53 degree कितना आ जाएगा बच्चे 53 तो x आ जाएगा 37 डिगरी और y आ जाएगा 53 डिगरी कोई डाउट नहीं है चलिए मिलते हैं अगली वर्क्षिट किता तक पढ़ते रहिए बबाए बच्चों